Hello friends, welcome to editorial analysis by Simplified Civil Services. आज सितंबर एट फ्राइडे को टोटल पाँच आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे indianexpress और thehindu दोनों के। तो कौन-कौन से आर्टिकल हैं उसमें बात करते हैं। फर्स्ट आर्टिकल आज जो डिस्कस करेंगे वो है finding Seoul in the Indo-Pacific. इसमें Indo-Pacific कॉन्सेप्ट के बारे में डिटेल में चर्चा करेंगे और साउथ कोरिया और इंडिया के जो रिलेशन है उसके बारे में बातचीत करेंगे। नेक्स्ट हम जो डिस्कस करेंगे वो है रीस्टोरिंग ऑर्डर, जो कि Myanmar से रिलेटेड है। वो आपके लिए इम्पॉर्टेंट मेंस के लिए नहीं है, लेकिन प्री के लिए कुछ हैं चीज़ें जो इम्पॉर्टेंट है, तो प्री के पर्सपेक्टिव से ये इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। RBI lending guideline आपके प्री के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। आज का सबसे इंपॉर्टेंट आर्टिकल है शिवा nataraja form, वो भी आपके प्री कल्चर के पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट है और आज का सबसे इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। लास्ट आर्टिकल हमारा heat index के बारे में है, उसको कैसे measure करना है उससे रिलेटेड चीज़ें हैं, वो लास्ट आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे। और आपके फीडबैक हमारे लिए काफ़ी वैल्यूएबल हैं, तो प्लीज़ लाइक, शेयर और कमेंट करिए और ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करिए। तो आइए शुरू करते हैं आर्टिकल। हमारा फर्स्ट आर्टिकल है finding Seoul in the Indo-Pacific. ये आर्टिकल आपके जी एस टू के पर्सपेक्टिव से इम्पॉर्टेंट है, thehindu में आया है और 50 साल कंप्लीट हुआ है इंडिया और साउथ कोरिया के बीच में जो रिलेशनशिप है, इंटरनेशनल रिलेशनशिप, उसके कारण ये जो है आया हुआ है, इसलिए आपके लिए ये इंपॉर्टेंट है। प्रीलिम्स की बात करें तो प्रीलिम्स के लिए काफ़ी सारे फैक्ट आए हुए हैं जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कहीं ज़्यादा मेंस में ज़्यादा संभावना इसके प्री में आने की है। ठीक है, तो आप प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव पे ज़्यादा फोकस करेंगे। शुरू करते हैं आर्टिकल। बेसिकली क्या बात कर रहा है आर्टिकल, फाइंडिंग सियोल। सियोल मतलब साउथ कोरिया की जो कैपिटल है उसकी बात कर रहा है, उसको कहाँ जगह देने की बात कर रहा है, Indo-Pacific. Indo-Pacific रीजन सबसे पहले समझेंगे, आधा आर्टिकल वैसे ही समझ में आ जाएगा। Indo-Pacific रीजन क्या है, 23 डिग्री नॉर्थ और साउथ जो रीजन है इंडियन ओशियन का, इसके बीच का जो वाटर है, प्लस सेंट्रल और वेस्टर्न पैसिफिक ओशियन की बात करेंगे, और इन दोनों को कनेक्ट वाले, कनेक्ट करने वाला जो पानी है, इस रीजन को Indo-Pacific रीजन कहा जाता है। इसमें जो भी कंट्रीज आ रही हैं उसको Indo-Pacific कंट्री कहा जाता है। ऑलमोस्ट 40 कंट्री के आसपास आती है और इंडिया और साउथ कोरिया दोनों इस Indo-Pacific रीजन का पार्ट है। अब पूरी की पूरी इकोनॉमिक जो एक्टिविटी है वो Indo-Pacific शिफ्ट हो गई है। इसके पहले कौन सा ओशियन था, अटलांटिक ओशियन में सारी एक्टिविटीज़ हुआ करती थी। क्यों? क्योंकि यूएस और वेस्ट के बीच में यही डेवलप्ड कंट्रीज़ है और सारा ट्रेड यहीं हुआ करता था, सारी पॉलिटिक्स भी यहीं हुआ करती थी। अब राजनीति का जो केंद्र है वो बदल चुका है, नया थिएटर बन चुका है पावर गेम का Indo-Pacific. उसका रीज़न क्या है, ASEAN ग्रो कर रहा है बहुत तेज़ी से। उसके अलावा देखें तो जापान और साउथ कोरिया जो कि एशियन टाइगर्स हैं ग्रो कर रहे हैं। इंडिया चाइना, सारी कंट्रीज़ बहुत तेज़ी से ग्रो हो रही है और सारा जो है शिफ्ट कहाँ हो गया है, सबका ध्यान Indo-Pacific में हो गया है। उसका एक रीज़न ये भी क्योंकि जो चाइना का राइज़ है वो बहुत ही असर्टिवनेस के साथ हो रहा है और चाइना जो है Indo-Pacific रीजन में बहुत तेज़ी से अपना क्या कर रहा है, डोमिनेंस बढ़ा रहा है। इसके कारण अपोजिट रिएक्शन तो होना ही था। इंडिया जैसी कंट्रीज़ जो है इसके लिए रिएक्ट कर रही है और क्या कह रही है, चाइना की असर्टिवनेस की जगह कि रूल बेस्ड ऑर्डर इस्टेब्लिश करने की ज़रूरत है और जो सी लेन ऑफ कम्युनिकेशन है उसको सिक्योर करने की ज़रूरत है। मतलब सी लेन ऑफ कम्युनिकेशन मतलब जो लेन है जहाँ से पूरा कम्युनिकेशन होता है, सारा ट्रेडिंग होती है, उसको सेफ रखने की ज़रूरत है। जो भी चोक पॉइंट्स हैं वहाँ पर अलग-अलग पोजीशन पे सिक्योरिटी पायरेसी से बचाने की ज़रूरत है और किसी एक कंट्री के डोमिनेंस से बचाने की ज़रूरत है इस रीजन को। इस रीजन में शांति की बात की जा रही है, हालांकि अब शांति होना मुश्किल है क्योंकि यूएस की एंट्री हो गई है। जिस रीजन में यूएस की एंट्री हो जाती है वहाँ शांति ऑटोमेटिकली चली जाती है। तो यूएस की एंट्री हो गई है, हालांकि यूएस इंडिया के साइड है फ़िलहाल, और इंडिया ने क्वाड बनाया है यूएस के साथ मिलके, यूएस, जापान, इंडिया और ऑस्ट्रेलिया। बेसिकली ये एंटी चाइना जो है, एंटी चाइना बनाया गया है। हालांकि इंडिया मना करता है कि हम किसी के कंट्री के पर्टिकुलर खिलाफ नहीं है। ये जो क्वाड बनाया गया है ये मिलिट्री अलायंस टाइप का ही है, है ना। इसमें पॉलिटिकल एंगेजमेंट हो रही है, लेकिन ये Indo-Pacific रीजन के हिसाब से ही बनाया गया है। और इसमें बात की गई है रूल बेस्ड ऑर्डर की, वही बात है। इंडिया बोल रहा है कि रूल बेस्ड ऑर्डर की हम बात कर रहे हैं, जो भी कंट्रीज़ यहाँ पर रूल बेस्ड ऑर्डर नहीं रखेगी ये उसके अगेंस्ट होगा, किसी एक कंट्री के अगेंस्ट में नहीं है। और इंडिया का रीज़न भी सही है, इसलिए क्योंकि इंडिया और चाइना दोनों है ना अपने नेबर हैं और दोनों के रिलेशन उतने अच्छे नहीं है, और जो भी प्रॉब्लम आएगी इंडिया को खुद डील करना पड़ेगा। क्वाड का कोई मेंबर नहीं आएगा इंडिया के लिए लड़ने के लिए। वॉर हो जाएगी तो यूएस नहीं आने वाला है, ज़्यादा से ज़्यादा बोल देगा हम आपको हथियार दे देते हैं, वो भी खरीदने ही पड़ेंगे, फ्री में कोई नहीं देता है। समझ में आया क्या? तो ये सब सारी चीज़ें Indo-Pacific रीजन की राजनीति की बात हो गई। समझ में आया क्या? अब इस पॉलिटिक्स में सियोल को जगह देने की बात की जा रही है, उसका रीज़न क्या है? अभी रिसेंटली कैंप डेविड समिट हुआ था, ठीक है। कौन सा समिट हुआ था? Camp David summit. इस इस समिट को याद करना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। इसमें कौन कौन सी कंट्रीज़ है? यूएस, कोरिया और जापान। ये तीनों कंट्री का नाम जो है आपको पूछ सकता है, Camp David summit recently in the news includes which of the following countries. तो ये प्रीलिम्स का एक क्वेश्चन है, यूएस, कोरिया और जापान। अभी कैंप समिट हुआ था, कैंप डेविड समिट, तो उसमें ये तीनों कंट्री मिली, मतलब वापस मिली थी, बातचीत की इन लोगों ने, सबमिट हुआ और कुछ रिजल्ट आया। तो क्या बेसिकली इतना इंपॉर्टेंट क्यों है उस पर बात कर लेते हैं। कैंप डेविड समिट इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि जो साउथ कोरिया है और जापान है, इन दोनों के ट्रेडिशनल रिलेशन उतने अच्छे हैं नहीं। उनकी जो हिस्ट्री है वो बहुत ख़राब है, जिसके कारण उनके ट्रेडिशनल रिलेशन उतने अच्छे नहीं हैं। लेकिन ये समिट जो हुआ है ये दर्शा रहा है कि जो जो रिलेशन है दोनों कंट्रीज़ के बीच में वो सामान्य हो रहे हैं या फिर होने के तरफ हैं, जो कि एक बहुत अच्छा क्या है सिग्नल है पूरी दुनिया के लिए, साउथ कोरिया के लिए और जापान के लिए, प्लस Indo-Pacific की राजनीति के लिए। बात करेंगे आखिर क्यों उनके रिलेशन अच्छे नहीं थे, तो जापान ने बेसिकली साउथ कोरिया पे इन्वेड किया था 1910 में कब्जा कर लिया था और फिर वहाँ के जो लोग हैं उनका बहुत ज़्यादा शोषण किया, एक्सप्लॉयटेशन किया, खासकर वहाँ की जो वुमेन है उनके साथ जो है बहुत गलत तरीके से व्यवहार किया गया, जिसके कारण जापान और साउथ कोरिया के रिलेशन कभी नॉर्मल हो ही नहीं पाए। हालाँकि इकोनॉमिक रिलेशन ज़रूर हैं, लेकिन ट्रेडिशनल रिलेशन उतने अच्छे नहीं रहे हैं। लेकिन चूँकि अभी कैंप डेविड समिट हुआ है तो सभी को लग रहा है कि अब चीज़ें नॉर्मल हो रही है। इसके कॉन्सिक्वेंस क्या होंगे? अब साउथ कोरिया जो है डायरेक्टली Indo-Pacific पॉलिटिक्स में एंटर कर सकता है, क्वाड प्लस में जो है एंटर कर सकता है। पहले साउथ कोरिया को लग रहा था कि रिजर्वेशंस रहेंगे जापान को उनके एंटर होने के, लेकिन अब डायरेक्टली साउथ कोरिया एंट्री कर सकता है और जो Indo-Pacific पॉलिटिक्स में उसमें बहुत बड़ा रोल अदा कर सकता है। ये सबसे बड़ा कारण है। उसके अलावा अगर देखें रिसेंट अगर साउथ कोरिया की राजनीति या फिर रिसेंट जो फॉरेन पॉलिसी है उसकी बात करें तो साउथ कोरिया है वो ओपनली जो है चाइना के अगेंस्ट अब बात करने लगा है, उसके असर्टिवनेस के अगेंस्ट। इसके पहले चाइना पे डिपेंडेंसी बहुत थी, इकोनॉमिक डिपेंडेंसी, इसलिए साउथ कोरिया ओपनली नहीं बोलता था, लेकिन अब जो है डायरेक्टली बोलने लगा है, उसकी फॉरेन पॉलिसी में ये चेंज आया है। इसके साथ इंडिया के लिए कुछ कॉन्सिक्वेंसेस हो गए हैं, जो जियो स्ट्रेटेजिक कन्वर्जेंस है वो कहीं ज़्यादा बढ़ गया है। साउथ कोरिया और इंडिया दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट जो है कंट्रीज़ हैं Indo-Pacific रीजन की। साथ में अगर आप जियो स्ट्रेटेजिक कन्वर्जेंस की बात करें तो जो इसकी लोकेशन है साउथ कोरिया की वो बहुत अच्छी जगह पे है ना। अगर आप साउथ कोरिया की लोकेशन देखें तो वेस्टर्न साइड में येलो सी है, ईस्टर्न साइड में ईस्ट सी या सी ऑफ जापान है, साउथ में जापान है और वेस्ट साइड पे पूरा का पूरा चाइना है। चाइना से प्रॉक्सिमिटी है, इसलिए इंडिया और चाइना और साउथ कोरिया, ठीक है, ये तीनों जो है पास पास हैं। इंडिया के लिए साउथ कोरिया बहुत बेनिफिशियल हो सकता है क्योंकि कंटेन किसको करने के लिए, चाइना को करने के लिए। चाइना और इंडिया के बॉर्डर रिलेशन अभी बहुत ख़राब हो गए हैं, तो चूँकि इसकी जो लोकेशन है वो चाइना के पास में है तो इंडिया के लिए बेनिफिट हो सकता है साउथ कोरिया के साथ अच्छे रिलेशन, अच्छे रिलेशन रखना, ठीक है, अच्छे रिलेशन रखने से। तो जो कन्वर्जेंस है वो बेसिकली जो अभी चेंज हुआ है डायनामिक्स, उसके कारण जो है बहुत ज़्यादा होने लगा है और इंडिया को डीप रिलेशन रखने की ज़रूरत है साउथ कोरिया से, ऐसा इस आर्टिकल में कहा गया है। उसके अलावा अगर हम बात करें तो और कौन-कौन सी जगह हैं, सेक्टर्स हैं जहां पर इंडिया और साउथ कोरिया कन्वर्जेंस हो सकते हैं, जैसे कि सेमीकंडक्टर हो गया। सेमीकंडक्टर वाला जो सेक्टर है जिसमें साउथ कोरिया जो है क्या है, बहुत बड़ा प्रोड्यूसर है, इसमें कन्वर्जेंस कर सकते हैं। दूसरा अगर हम बात करें तो डिफेंस सेक्टर है, उसमें कन्वर्जेंस किया जा सकता है। और जो थर्ड है वो न्यूक्लियर सेक्टर है, है ना। न्यूक्लियर पावर, न्यूक्लियर जो है पावर प्लांट जो है बनाने में जो साउथ कोरिया है उसने महारत हासिल कर रखी है और इंडिया को जो बहुत सारे न्यूक्लियर पावर प्लांट हैं वो मिल नहीं पा रहे हैं, जबकि इंडिया को एनएसजी का वेवर भी मिल चुका है। उसका एकमात्र रीज़न क्या है? उसका एकमात्र रीज़न है civil liability for nuclear damage act 2010। ठीक है, तो इंडिया ने एक एक्ट पास किया है, सिविल लायबिलिटी एक्ट। इसमें क्या कहा गया है, जो भी ऑपरेटर होगा न्यूक्लियर का, अगर कोई एक्सीडेंट हो जाता है तो 1500 करोड़ तक का जो जुर्माना होगा वो उस ऑपरेटर पे लगाया जाएगा। तो ये पहला लॉ है जिसमें सप्लायर के ऊपर लायबिलिटी है इंश्योरेंस की। समझ में आया? जो भी नुकसान होगा उसमें 1500 करोड़ तक कौन भरेगा उस नुकसान का? ऑपरेटर भरेगा। इसलिए बहुत सारी कंट्रीज़ के जो सप्लायर हैं वो इंडिया को क्या नहीं दे रहे हैं, न्यूक्लियर पावर जो प्लांट है वो बना के नहीं दे रहे हैं। अगर साउथ कोरिया ऑन बोर्ड आ जाता है इस, इस बेसिकली जो एक्ट है उसके हिसाब से, तो इंडिया के लिए बहुत बड़ा क्या हो सकता है, प्रोड्यूसर सप्लायर हो सकता है काय का, जो न्यूक्लियर पावर प्लांट है उसका। समझ में आया क्या? तो ये बेसिकली आपका आर्टिकल था। अब कुछ कुछ पॉइंट हैं जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। एक और चीज़ उसमें कही गई है कि इंडिया जो है साउथ कोरिया के साथ टू प्लस टू डायलॉग भी शुरू कर सकता है। टू प्लस टू डायलॉग क्या है? एनुअल समिट है at the level of foreign minister and defence minister. तो जो भी कंट्रीज़ के साथ ये साइन किए हैं वहाँ पर हर साल वहाँ का जो फॉरेन मिनिस्टर है, इंडिया का जो फॉरेन मिनिस्टर है, एक समिट होता है, एनुअल समिट। ठीक है, तो कौन कौन सी कंट्री के साथ इंडिया ने साइन किया है? यूएस, जापान, ऑस्ट्रेलिया और, और रशिया। ये चार कंट्रीज़ हैं जहाँ पर टू प्लस टू डायलॉग है। राइटर बोल रहा है कि साउथ कोरिया के साथ भी ये करना चाहिए। तो टू प्लस टू डायलॉग आपके लिए प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। कौन कौन सी कंट्रीज़ के साथ ये साइन किया गया है? यूएस, जापान, ऑस्ट्रेलिया और रशिया, प्री के लिए बहुत इंपॉर्टेंट। इसके अलावा कुछ कुछ जो यहाँ पर दिए हुए हैं, ऑकस की बात की गई है, जो मिलिट्री अलायंस है यूएस, यूके और ऑस्ट्रेलिया के बीच में, है ना, ए यू, ऑस्ट्रेलिया, यूके, ना, या ये वाला यूके और यूएस, ये तीन कंट्री के बीच में एक मिलिट्री अलायंस बना हुआ है। ठीक, इसके बाद चिप फॉर अलायंस क्या है? यूएस, जापान, ताइवान और साउथ कोरिया, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। चिप फॉर अलायंस जो है, अगर उसकी बात करें तो वर्ल्ड के जो टॉप प्रोड्यूसर हैं सेमीकंडक्टर के, उन लोगों के बीच में ये अलायंस है। लगभग 70% जो है सेमीकंडक्टर ये चार कंट्री मिलके प्रोड्यूस कर रही है। समझ में आया? इसके बाद क्वाड की बात करें तो India, US, Japan, Australia. Western Quad की बात करें तो I two U two, India, Israel, UAE और यूएसए, ये कंट्रीज़ जो है वेस्टर्न क्वाड का हिस्सा है। प्लीज़ ये जितनी भी पांचों हैं, चारों पांचों चीज़ें, ये आपके प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। इसका या तो आप स्क्रीनशॉट बना लीजिए या रट लीजिए, लिख लीजिए, कुछ भी करिए, प्रीलिम्स में आपको पूछा जा सकता है। तो ये बेसिकली हमारा आर्टिकल हो गया, पूरा आर्टिकल, इससे ज़्यादा इसमें और कुछ है नहीं। ठीक है, हमारा नेक्स्ट आर्टिकल है रीस्टोरिंग ऑर्डर। ये आर्टिकल आपके प्री के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है और इंटरव्यू के लिए, मेंस में नहीं पूछा जाएगा इससे रिलेटेड कोई भी चीज़ है। बेसिकली जो Myanmar में स्थिति है उसके बारे में ये आर्टिकल है। वहाँ पर जो ऑर्डर है उसको रीस्टोर करने के लिए कहा जा रहा है। बात करेंगे आर्टिकल की, शुरुआत करते हैं सबसे पहले कुछ क्वेश्चन से जो प्री में पूछे जा सकते हैं। Which country is part of both BIMSTEC and ASEAN groupings. ठीक है, तो आपको बताना है कौन कौन सी कंट्रीज़ है जो इन दोनों का हिस्सा है। तो थाईलैंड हो गया, Myanmar हो गया, कंबोडिया हो गया, लाओस हो गया, चाइना, सिंगापुर हो गया, इंडिया हो गया, तो ये चार छः कंट्री मैंने दे दी, आपको बताना है टोटल कितनी कंट्री है, only one, only two, only three, only four, only five, जितनी भी आप कमेंट करके बता सकते हैं, ये आपका काम है, ठीक है। नेक्स्ट बता रहे हैं, जो नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा जा सकता है, five point consensus in recently in the news is associated with SAARC, जी नहीं, ASEAN जी हाँ, ईयू नहीं, नन नहीं। आंसर क्या आएगा? ASEAN आएगा। ये भी इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में बात करेंगे। तो अब सबसे पहले Myanmar की बात कर लेते हैं, क्या स्थिति है। तो थोड़ा बैकग्राउंड बना लिया जाए, जब तक कि बैकग्राउंड नहीं पता होगा मज़ा कैसे आएगा। 1948 में आज़ाद हुआ अपने साथ साथ, उन्नीस सौ बासठ में यहाँ कूप हो गया, मिलिट्री रूल इस्टेब्लिश हो गया। 2010 तक के यहाँ मिलिट्री रूल इस्टेब्लिश रहा। इंडिया के रिलेशन नाइन्टीज़ तक के जो है, क्योंकि यहाँ मिलिट्री रूल था इसलिए अच्छे नहीं थे। बाद में इंडिया ने अपनी जो फॉरेन पॉलिसी है उसे थोड़ा प्रैग्मेटिक किया और और जो है बदल कर 1991 से यहाँ पर रिलेशन इस्टेब्लिश करना चालू किया। चाइना के इन्फ्लुएंस के कारण बहुत तेज़ी से यहाँ पर बढ़ रहा था। अब इंडिया के रिलेशन ऐसे हो गए हैं कि इंडिया जो है बिल्कुल ही मतलब छेड़खानी ही नहीं कर रहा है, है ना। जैसे Myanmar में हालत ख़राब है, कूप हुआ तो इंडिया ने जो है डेमोक्रेटिक इस्टेब्लिश करने के लिए तो कहा, लेकिन डायरेक्टली कंडेम नहीं किया। और जहाँ पर जिस भी प्लेटफॉर्म में इन्हें कंडेम किया जा रहा था, इंडिया अपना नाम वापस ले ले रहा था, है ना। वहाँ पर कह रहा था कि हम नहीं हैं भाई इसमें, जो ये कंडेम किया जा रहा है, जो निंदा की जा रही है, जो कड़ी निंदा जो अपने राजनाथ सिंह जी करते हैं वो नहीं की गई है इंडिया के द्वारा। तो ये इंडिया के साथ रिलेशन की बात हो गई। अभी स्थिति क्या है, 2015 में इलेक्शन हुए, नेशनल यूनिटी गवर्नमेंट बनी, जो अपनी लेडी थी, बहुत फेमस लेडी है ना, वो फॉरेन मिनिस्टर बनी। आंग सान सूची की बात कर रहा हूँ बिल्कुल। तो आंग सान सूची की फॉरेन मिनिस्टर बनी, प्रेसिडेंट नहीं बन पाई, वो कुछ रीजंस थे उसके, कॉन्स्टिट्यूशनल रीजंस थे, उस पर बात नहीं करेंगे। 2019 में दोबारा इलेक्शन हुआ, एनयूजी दोबारा जीत गई। 2020 में कूप लगा दिया गया, ठीक है। जो मिलिट्री है उसने तख्ता पलट कर दिया और मिलिट्री रूल वापस इस्टेब्लिश हो गया। उसके प्रोटेस्ट में वहाँ पर बहुत सारे जो है अपोजिशन में लोग आए, उन पर जो है आर्म फोर्सेज ने वायलेंस करना शुरू कर दिया। बहुत सारे पॉलिटिकल प्रिजनर्स जेल में हैं, जो भी अपोजिशन के लीडर हैं वो सब जेल में हैं। और यही चीज़ें जो है बहुत तेज़ी से बढ़ रही थी। इसके कारण जो है ASEAN समिट हुआ 2021 में। ASEAN का पार्ट है कौन? Myanmar. जब समिट हुआ तो 2021 में एक ASEAN प्लान आया। उस प्लान में, उस प्लान का क्या रिजल्ट था? Five point consensus. Five point consensus जो है फाइनली दोनों के बीच में एग्रीमेंट हुआ, मतलब जो वहाँ की कंट्री है ASEAN की नौ कंट्री और Myanmar के बीच में। क्या फाइव पॉइंट कंसेंसस था? तुरंत कहा गया कि Myanmar को कि आप सबसे पहले तो वायलेंस ख़त्म करिए, दूसरा जो पॉलिटिकल प्रिजनर है उनको छोड़िए, तीसरा डेमोक्रेसी इस्टेब्लिश करिए। ऐसे दो और पॉइंट थे। तो वापस जो सिचुएशन है उसको नॉर्मलाइज करने की बात की गई, फाइव पॉइंट कंसेंसस। लेकिन जो मिलिट्री थी वहाँ की वो अभी तक के फाइव पॉइंट कंसेंसस जो प्लान था उसको क्या नहीं की है, इम्प्लीमेंट नहीं किए। तो अभी जो रिसेंट समिट हुआ है ना, उसमें बहुत ज़्यादा गुस्सा हो गए हैं कौन, ASEAN कंट्रीज़ वाले, और बहुत ज़्यादा गुस्सा हो गए हैं। तो पहली बार उन्होंने डायरेक्टली कंडेम किया है वहाँ के जनरल्स को, कहाँ के, Myanmar के। अभी तक बच रहे थे डायरेक्टली कंडेम करने से, कड़ी निंदा करने से, लेकिन अब डायरेक्टली कंडेम किया है किसने, ASEAN ने अभी रिसेंट समिट में। साथ साथ 2026 की जो इनकी चेयरमैनशिप थी ASEAN की, Myanmar को मिलने वाली थी, जो कि अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में मिलती है चेयरमैनशिप ASEAN में, जो ए है उसको सबसे पहले मिलेगी, फिर बी सी डी इस तरीके से। Myanmar को मिलने वाली थी 2026 में, डिनाई कर दिया भाई, नहीं दे रहे हैं अब, अब दे ही नहीं रहे हैं, अब क्या कर सकते हैं। तो ये सब सारी चीज़ें बहुत तेज़ी से एक्शन ले रहा है कौन, ASEAN. ASEAN का मेंबर है Myanmar और प्रॉक्सिमिटी कंट्री है, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इंडिया के लिए भी Myanmar की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चाइना का इन्फ्लुएंस बढ़ रहा है इसलिए इंडिया चुपचाप है, ज़्यादा कुछ बोल नहीं रहा है। समझ में आया क्या? तो बेसिकली ये कंडीशन है, ये सिचुएशन है और इसी सिचुएशन को बदलने की ज़रूरत है। ठीक है, अब इससे ज़्यादा मैं कुछ जानने की ज़रूरत नहीं है। ASEAN के बारे में जान लेंगे जो आपके प्रीलिम्स में आ सकता है। इस बार सीडीएस में क्वेश्चन आया है, उसमें कुछ कुछ चीज़ें आई थी, वो मैंने सारी लिख दी है। सेक्रेटरिएट कहाँ है? जकार्ता, इंडोनेशिया में। ठीक है, यहाँ इसका सेक्रेटरिएट हेडक्वार्टर कहाँ पर है? इंडोनेशिया जकार्ता में। मोटो की बात करें, सीडीएस में पूछा था, one vision one identity one community, अब भी रिसेंट पूछा है, मतलब पाँच छः दिन पहले। आठ अगस्त को ASEAN डे होता है, उसमें बारह अगस्त लिखा हुआ था। ठीक, और क्या पूछा था अभी बता दूंगा। कौन कौन सी कंट्री है? Indonesia, Malaysia, Philippines, Singapore, Thailand, Brunei, Vietnam, Laos, Myanmar और कंबोडिया। ये आपको याद करने की ज़रूरत नहीं है यार, देख के समझ में आ जाता है। साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज़ जितनी भी हैं दिखेगी आपको, वो सारी कंट्रीज जो है ASEAN का पार्ट है। इंडिया और ASEAN में जो है Myanmar ऐसी कंट्री है जो इंडिया को लिंक करती है ASEAN से, इसलिए Myanmar इंडिया का नेबर है और ASEAN का मेंबर है, इसलिए Myanmar बहुत इंपॉर्टेंट है इंडिया के लिए, स्ट्रेटेजिक पॉइंट ऑफ व्यू से, इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से, नॉर्थ ईस्ट की कनेक्टिविटी के पॉइंट ऑफ व्यू से। समझ में आया? 1967 में ये इस्टेब्लिश हुआ था बाय साइनिंग बैंकॉक डिक्लेरेशन। पांच कंट्रीज थी जो कि फाउंडिंग मेंबर थे, ये इंपॉर्टेंट है आपको, फाउंडिंग मेंबर पूछ सकते हैं आपके एग्जाम में, सीएपीएफ जैसी एग्जाम में पूछा जा सकता है, सिविल सर्विस में भी आजकल एकदम रैंडम क्वेश्चन आ रहे हैं, कुछ भी पूछा जा सकता है। इंडोनेशिया, मलेशिया, फिलीपींस, सिंगापुर और थाईलैंड, ये आपको याद रखना पड़ेगा, मैं कुछ नहीं कर सकता, रटना पड़ेगा। Indonesia, Malaysia, Philippines, Singapore and Thailand. Chairmanship rotate होती है अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में, सीडीएस में ये भी पूछा था एक ऑप्शन में। ठीक है, तो ये बेसिकली आपका क्या हो जाएगा ASEAN prelims के पॉइंट ऑफ व्यू से, इतना पढ़ लो, that's it. ये हमारा आर्टिकल था।
हमारा नेक्स्ट आर्टिकल है impact of the RBI lending guidelines. ये आर्टिकल thehindu में आया है और प्री के लिए, सिर्फ प्री के लिए इंपॉर्टेंट है। एक क्वेश्चन ज़रूर आता है प्री में जो कि RBI की गाइडलाइन जो भी इशू होती है उससे रिलेटेड, पिछले चार पाँच साल का पेपर उठा के देखो आपको दिखाई देगा, इसलिए ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। शुरू करते हैं आर्टिकल। बैकग्राउंड क्या है? बैकग्राउंड ये है कि बहुत ज़्यादा रेपो रेट बढ़ गया है पिछले एक डेढ़ साल में, लगभग ढाई परसेंट रेपो रेट बढ़ा है, जिसके कारण जो ईएमआई है लोगों की वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी, क्योंकि इंटरेस्ट रेट ज़्यादा हो जाएगा। इंटरेस्ट रेट बढ़ेगा तो ईएमआई बढ़ेगी, ईएमआई बढ़ेगी तो लोग डिफ़ॉल्ट कर सकते हैं। इसलिए RBI ने जो इशू की है गाइडलाइंस इसी कारण से की है कि डिफ़ॉल्ट ना कर जाएं लोग। क्या गाइडलाइन है उसके बारे में डायरेक्ट उस पर फोकस करेंगे। तो जो एपेक्स बैंक रेगुलेटर है उसने कहा है बोरोवर्स के पास अब ऑप्शन है, वो फिक्स रेट मैकेनिज्म में स्विच कर सकता है फ्लोटिंग रेट से। इसका मतलब क्या है, फ्लोटिंग रेट क्या होते हैं और फिक्स रेट क्या होते हैं, पहले ये जान लेते हैं।
जब भी आप लोन लेते हैं, आप बैंक के पास गए, लोन लिया, उसने आपको बताया कि फ्लोटिंग इंटरेस्ट रेट सात परसेंट है, फिक्स इंटरेस्ट रेट दस परसेंट है। तो फ्लोटिंग इंटरेस्ट रेट मार्केट की जो डायनामिक्स होती है उस पर डिपेंड करता है और जो भी रेपो रेट होगा उसके हिसाब से चेंज होगी चीज़ें। अभी सात परसेंट है, कल बारह परसेंट भी हो सकता है। मान लीजिए पाँच साल के लिए आपने लिया तो उस समय सात परसेंट था और आखिरी साल में बारह परसेंट हो गया, तो आप क्या कर सकते हैं, स्विच कर सकते हैं दस परसेंट फिक्स इंटरेस्ट रेट में। समझ में आया क्या? तो फिक्स इंटरेस्ट रेट में आप क्या कर सकते हैं, स्विच कर सकते हैं। हो सकता है अगर आपने फ्लोटिंग रेट की जगह काय में लिया हो, फिक्स रेट में लिया हो और फिक्स रेट जो है दस परसेंट है और सडनली जो है उस समय आपका एक साल बाद रेपो रेट बहुत कम हो जाए और रेपो रेट कम होने के बाद सीधे जो ईएमआई इंटरेस्ट रेट है वो सात परसेंट हो जाए, तो आप क्या कर सकते हैं, स्विच कर सकते हैं। ऐसा कौन कह रहा है? आरबीआई। किसको कह रहा है? जो बैंकर हैं उनको कह रहा है कि एक ऐसी पॉलिसी बनाओ ताकि जो लोग हैं वो टेन्योर के बीच में भी स्विच कर सके, है ना। जो लैंडिंग एंटिटी है उनको क्या कह रहा है कि आप अपने बोर्ड से अप्रूव करके एक बढ़िया सी क्या बनाओ, गाइडलाइन बनाओ, पॉलिसी बनाओ। उस पॉलिसी में क्लियरली बताओ कि लोग कितने बार अपने टेन्योर में स्विच कर सकते हैं फिक्स से फ्लोटिंग, और क्लियरली उसमें क्या मेंशन करो, जो भी कॉस्ट आएगी स्विच करने की, एडमिनिस्ट्रेटिव कॉस्ट आएगी, उसके साथ साथ सर्विस चार्जेस लगेंगे, सारी चीज़ें बताओ उसी जगह पे और शुरुआत में ही बताओ ट्रांसपेरेंसी के साथ। बिल्कुल ऐसा नहीं करना है कि आपने पहले बोल दिया स्विच कर दो और फिर स्विच करने के बाद बोले अरे ये सब कॉस्ट लगेगी, एक बार स्विच हो गया उसके बाद फिर कॉस्ट बता रहे हैं। इस तरीके की धोखाधड़ी करने से बचना है बैंक्स को, ठीक है। तो रिस्पॉन्सिबिलिटी अगर आप देखें क्लियरली तो किसके ऊपर है कम्युनिकेट करने की, लैंडिंग जो एंटिटी है वो कम्युनिकेट करेगी। लैंडिंग एंटिटी का मतलब क्या है, बैंक्स हो गए, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन हो गए, माइक्रो फाइनेंस बैंक हो गए, ये सब करेंगी। और किसको कम्युनिकेट करेगी, जो बोरोवर हैं, जो कंज्यूम कर रहे हैं लोन को, उनको कम्युनिकेट करेगी। क्योंकि डिफ़ॉल्ट ना कर जाएं, और अभी रिसेंटली ईएमआई बहुत बढ़ गए हैं तो ये चिंता हो गई है कि डिफ़ॉल्ट हो सकता है, ठीक है। अब क्या नेक्स्ट चीज़ है जो इम्पॉर्टेंट है, इसके साथ साथ और क्या हो सकता है, मान लीजिए कि ईएमआई बढ़ गई है ना, इंटरेस्ट रेट बढ़ गया, दस परसेंट से बारह परसेंट हो गया, तो आपका जो इंटरेस्ट रेट बढ़ने से आपकी ईएमआई बढ़ेगी या तो टेन्योर बढ़ेगा, ये ऑप्शन भी आपको दिया जाए, है ना। मान लीजिए आपने फिक्स ही रख दिया है, आपने नहीं चेंज किया है, आपने फ्लोटिंग में थे और फ्लोटिंग में ही रख रहे हैं, इस वक्त बारह परसेंट हो गया है, तो बैंक को क्या है, पूछना है आपसे कि आप बताइए इंटरेस्ट ईएमआई बढ़ा दूँ आपकी या फिर आपका टेन्योर को इलोंगेशन कर दूँ या टेन्योर बढ़ा दूँ। आपने पाँच साल के लिए लिया था, अब ईएमआई क्योंकि पर ब्याज ज़्यादा लग रहा है तो आपको या तो साढ़े पाँच साल तक चुकाना पड़ेगा या फिर पाँच साल तक में ही ख़त्म करना है लोन, तो ईएमआई की कॉस्ट आपकी बढ़ जाएगी, मान लीजिए दो हज़ार रुपये। तो ये सब सारे ऑप्शंस भी कौन देगा, जो लैंडिंग एंटिटी होगी वो अपने पॉलिसी में देगा। इसके बाद जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है वो क्या है, हर तीन महीने में हर तीन माह में एक स्टेटमेंट जो है दिया जाएगा, इशू किया जाएगा जो भी बोरोअर है, और उसमें क्लियरली और सिंपल लैंग्वेज में क्या चीज़ें समझाई जाएगी बोरोअर को कि ईएमआई आपने अभी तक कितनी दे चुके हैं, कितना प्रिंसिपल और इंटरेस्ट रेट जो है आपने चुका चुके हैं, कितनी ईएमआई आपकी बची है और एनुअल आपका जो इंटरेस्ट रेट है पूरे एंटायर टेन्योर के लिए वो कितना है। ये सारी इन्फॉर्मेशन कम्युनिकेट करने का काम किसका होगा, लेंडिंग एंटिटी का होगा। इसके साथ साथ आप प्री पेमेंट अभी भी कर सकते हैं, मतलब ऐसा नहीं है कि आपने पाँच साल के टेन्योर के लिए लिए और आपके पास पैसा आया, आप ब्याज नहीं भरना चाहते, आपने दो साल या तीन साल में भर दिया, लेकिन बैंक का तो धंधा ही जो है इंटरेस्ट रेट से ही चलता है ना, प्रॉफिट ही इंटरेस्ट रेट से कमा रहे हैं। आपको बीस लाख रुपए दिया, आपने एक साल बाद बोला हो गया भैया मेरे को नहीं चाहिए, तुम इतना ब्याज जितना लगा है उतना ब्याज ले लो और ख़त्म करो। एक साल में बस ब्याज कमाया तो इससे नुकसान होता है, तो उसके लिए वो पेनाल्टी भी लगा सकते हैं, लेकिन ये सारी चीज़ें भी मेंशन करना पड़ेगा, ठीक है। ये सब सारी चीज़ों को मेंशन करने की ज़रूरत है, ठीक है। तो यही बेसिकली क्या था हमारा जो गाइडलाइन थी, यही थी। और उसके बाद अब प्रोज़ और कॉन्स की बात कर लेते हैं, क्या फ़ायदे और नुकसान हैं। तो सबसे पहले फ्लोटिंग इंटरेस्ट रेट की बात करते हैं। फ्लोटिंग इंटरेस्ट रेट जनरली कम होता है फिक्स इंटरेस्ट रेट से। क्यों कम होता है? जो भी बैंक होगी वो क्या करती है, मान लीजिए पाँच साल के लिए आपको लोन दे रहे हैं, तो वो फिक्स इंटरेस्ट रेट मान लीजिए दस परसेंट उनने रखा। वो कैसे कैलकुलेट करते हैं, अगर इस समय इंटरेस्ट रेट सात परसेंट है और चार पाँच साल बाद बारह परसेंट हो जाता है तो क्या होगा, जब फिक्स जो फ्लोटिंग इंटरेस्ट रेट है उसमें शुरुआत में तो उन्हें फ़ायदा हो रहा है तीन परसेंट का, लेकिन जब बारह परसेंट हो जाएगा तो उन्हें दो परसेंट का नुकसान हो जाएगा। तो जनरली वो एवरेज रखते हैं पूरे टेन्योर का। तो फिक्स इंटरेस्ट रेट जनरली क्या होता है, ज़्यादा होता है। तो जो लोग हैं उनको ओवरऑल बेनिफिट अगर देखा जाए तो फ्लोटिंग इंटरेस्ट रेट में ही है, ऐसा मानना है। जो भी <clears throat> लैंडिंग इंस्टीट्यूशन है उनका यही मानना है कि कोई फ़ायदा नहीं है, फ्लोटिंग में रहने में ही फ़ायदा है। ओवरऑल आपके टेन्योर में देखा जाए तो आपको कॉस्ट उतनी ही पड़ेगी, बार बार अननेसेसरली इधर शिफ्ट करना और इधर शिफ्ट करने से कोई फ़ायदा नुकसान नहीं होगा। लेकिन मान लीजिए अभी अभी की सिचुएशन में आपका दो या तीन साल का लोन बचा है, तो मैं तो आपको बोलूँगा कि आप स्विच कर सकते हैं फिक्स में, क्योंकि आने वाले एक से दो साल तक के जो इतनी अनसर्टेनिटी है, साथ में एल नीनो आ रहा है, तो आपका जो इंटरेस्ट रेट रहेगा वो काफ़ी ज़्यादा हाई रहेगा। और अगर फिक्स से अपना इन फ्लोटिंग ज़्यादा है तो आप बिल्कुल स्विच कर सकते हैं और एक दो साल, और टोटल ओवरऑल कॉस्ट भी आपको ज़्यादा नहीं पड़ रही है, तो एडमिनिस्ट्रेटिव कॉस्ट अगर ज़्यादा पड़ रही है तो कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, फ्लोटिंग के फ़ायदे हो जाएंगे। अब अगर हम फिक्स की बात करें तो फिक्स के भी कुछ फ़ायदे होते हैं। <clears throat> फिक्स में जो मेन बेनिफिट होता है वो होता है बोरोअर को एक तो सर्टेनिटी होती है और सिक्योरिटी होती है। उसे पता होता है उसे कितना चुकाना है और कितना नहीं चुकाना है। उसके लिए वो प्रॉपर प्लानिंग कर सकता है, अपना बजटिंग कर सकता है, उसे कितने साल में कितने दिन लगेंगे, कितने किस तरीके से उसे चुकाना है, ये सब प्रॉफिट्स होते हैं। ठीक है, तो prospective borrower should note broader evolve economic dynamics and accordingly decide the tenure they seek. ठीक है, तो ये बेसिकली क्या हो गए, फिक्स रेट के बेनिफिट हो गए। तो दोनों की बात हमने कर ली, इसके अलावा इसमें और कुछ भी इम्पोर्टेंट है नहीं, यही हमारा आर्टिकल था।
हमारा नेक्स्ट आर्टिकल है Lord of Dance history symbolism of Shiva Nataraja form. ये आर्टिकल indianexpress में आया हुआ है। यूपीएससी प्री के पर्सपेक्टिव से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है 2024 के लिए। क्यों इंपॉर्टेंट है वो भी बात करेंगे। रिसेंटली सीडीएस का एग्ज़ाम था, उसमें भी ये पूछा गया था नटराज के बारे में। बिल्कुल रिपीट हो सकता है आपको, क्योंकि यूपीएससी पूछ रहा है तो आपके यूपीएससी प्रीलिम्स के पेपर में आ सकता है। मेंस में डायरेक्ट क्वेश्चन नटराज के ऊपर आना तो मुश्किल है, लेकिन चोला डायनेस्टी का जो कल्चर है उससे आएगा तो आपको इसका जिक्र ज़रूर करना पड़ेगा। अब बात करते हैं कि क्या है आर्टिकल, उससे रिलेटेड चीज़ों का क्यों न्यूज़ में है। तो रिसेंटली एक स्टैच्यू बनाया गया है भारत मंडपम के सामने। भारत मंडपम क्या है पहले उसकी बात कर लेते हैं। भारत मंडपम जी ट्वेंटी का नया वेन्यू है। एक बिल्डिंग कंस्ट्रक्ट की गई है जो 2016-17 से बन रही थी। फाइनली रिसेंटली इसका जो है इनॉग्रेशन किया गया है हमारे प्राइम मिनिस्टर मोदी जी द्वारा, और ये जी ट्वेंटी का वेन्यू है। इसकी कैपेसिटी लगभग 7000 लोगों की है, जो हॉल की कैपेसिटी है। साथ में बैठने की जो अगर, अ, डिग्निटरीज़ के बैठने के लिए एक छोटा हॉल बनाया गया है जिसकी कैपेसिटी 160 है। आने वाले समय में जितने भी कन्वेंशंस होंगे वो भारत मंडपम में ही होंगे, जो कि प्रगति मैदान में है। बहुत भव्य और बहुत सुंदर है। अगर आप दिल्ली में हैं तो आप बिल्कुल जाके देख सकते हैं अपने फ्री टाइम में। शंख रूप में इसे बनाया गया है, शंख रूपी ये जो है बिल्डिंग बनाई गई है और बहुत सुंदर है। साथ में जो कल्चर की बात करें तो कल्चर वाली चीज़ें जो है इसमें इंस्क्राइब की गई है बिल्डिंग में। पंचतत्व भी हैं इसमें, पंचतत्व को भी दर्शाया गया है। पंचतत्व मतलब पृथ्वी, आकाश, वायु, अग्नि और जल। इसके साथ साथ सामने एक स्टैचू बनाया गया है जो कि किसका स्टैचू है, नटराज जी का। ठीक है, नटराज क्या है, लॉर्ड शिवा का डांस फॉर्म है। ठीक है, अब बात करते हैं कितना बड़ा स्टैचू है, 27 फुट और 18 टन का ये स्टैचू, स्टैचू बनाया गया है जो कि नटराज का है। अब ये बेसिकली तीन जो मंदिर हैं वहाँ से इंस्पायर होके ये स्टैचू बनाया गया है। कौन-कौन से मंदिर हैं, जो नटराज टेम्पल है चिदम्बरम में, उससे उमा महेश्वर टेम्पल इन कोनरई राजापुरम, उससे इंस्पायर होके, और बृहदेश्वरा टेम्पल इन थांजावुर, ये तीनों टेम्पल जो है चोला डायनेस्टी में बनाए गए थे। तो ये तीनों टेम्पल आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, इसके बारे में बिल्कुल थोड़ा बहुत पढ़ लीजिएगा। अब बात करते हैं nataraja और चोलास की, तो nataraja वैसे तो शुरुआत nataraja कब से दिखने लग गए थे? Portray first time portray five AD में कर दिया गया था, मतलब चोलास के पहले से। लेकिन जो परफेक्शन आया है पूरे वर्ल्ड में फेमस है, इवॉल्व हुआ है nataraja फॉर्म ऑफ, अ, शिवा, वो बेसिकली कब हुए हैं? चोलास के अंदर। जो प्रेजेंट फॉर्म है वो चोलास के अंदर है। ब्रॉन्ज वाली जो है मूर्तियाँ बनाई गई है वो बहुत ज़्यादा फेमस है। अब शिवा के बारे में बात कर लेते हैं। अगर आपको पता हो तो हमारे त्रिदेव है ना, हिंदू माइथोलॉजी में त्रिदेव बहुत ज़्यादा फेमस है, ठीक। उसमें है एक ब्रह्मा, दूसरे हैं विष्णु और तीसरे हैं महेश। महेश जो है शिवा का नाम है, जो कि डिस्ट्रॉयर कहलाते हैं, महाकाल कहलाते हैं, ठीक है। महाकाल के नाम पे एक मंदिर है उज्जैन में जिसे महाकालेश्वर कहा जाता है, जो कि शिवलिंग है, ठीक है। ज्योतिर्लिंग वाला मंदिर है, बारह ज्योतिर्लिंग में से एक है और यूपीएससी के लिए इंपॉर्टेंट है, प्रीलिम्स के लिए पिछले साल बहुत न्यूज़ में था क्योंकि वहाँ रेनोवेशन हुआ था और साथ-साथ वहाँ इतना तूफान आया था कि मंदिर की जो, अ, आइडल्स थे वो सब उड़ गए थे, तो उसके कारण जो है बहुत ज़्यादा न्यूज़ में भी था। वो आप देख लीजिएगा, एक बार रीड कर लीजिएगा। अब शिवा के बारे में बात करें तो जैसे कि अपने यहाँ एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेचर और जुडिशरी होती है, वैसे ही जो ब्रह्मा विष्णु महेश थे उनके भी यही कार्य थे। ब्रह्मा का कार्य क्या था? जो भी सृष्टि है उसके नियम कानून बनाए जाए, मतलब लेजिस्लेटर। और जो विष्णु थे वो उसे इम्प्लीमेंट करते थे, मतलब एग्जीक्यूटिव थे। विष्णु भगवान अनेक रूप में पृथ्वी में आते थे और उसको इम्प्लीमेंट करने, है ना, जैसे कृष्ण भगवान का राम का रूप, तो ये उनका कार्य था एग्जीक्यूटिव। और जो न्यायाधीश थे, न्यायपालिका थे, वो थे शिव। हर सिचुएशन में अगर आपने देखा होगा बचपन में तो हमेशा एक ही जैसे स्थिर रहना, हमेशा हँसते रहना चेहरे में, चाहे वो दुख वाली सिचुएशन हो चाहे सुखी वाली सिचुएशन हो, तो हमेशा जो इम्पार्शियल रहे हैं असुरों के साथ। असुर से असुर के सबसे करीब कौन थे? शिव भगवान ही थे। क्यों? क्योंकि भगवान जो है देवता और शिव असुरों में कोई भेदभाव नहीं करते थे, दोनों को समान दृष्टि से देखते थे। तो ये शिव के बारे में हो गया। शिव को महाकाल कहा जाता है, ये सब सारी चीज़ें हो गई। उसके साथ शिव बैरागी भी थे, है ना। अगर आप बाकी सबको देखेंगे तो सब लोग बहुत आभूषण पहनते हैं, विष्णु भगवान भी और ब्रह्मा भी, लेकिन शिव भगवान का अगर आप रूप देखें तो एक सांप लपेटा रहता है और एकदम छाल पहने रहते हैं, एकदम वैरागी की तरह जीवन जीते हैं, वैराग्य का जीवन जीने वाले हैं, साधु संत की तरह रहते हैं। nataraja को हटा दिया जाए तो उसके अलावा भी एक सौ आठ डांस जो है इन्वेंट किसने किया है? शिव भगवान ने किए हैं। कुछ जो है जेंटल फॉर्म के हैं और कुछ जो है बहुत ही टेरिबल हैं, जैसे कि nataraja जो कि बहुत भयावह है। अब nataraja के बारे में अलग से बात करते हैं तो बेसिकली nataraja बताता क्या है उसके बारे में बात करते हैं। अगर अपर हैंड की बात करें, टोटल चार हाथ हैं इसमें, ये याद रखिएगा, फोर हैंड्स हैं, ठीक है, शिव भगवान के। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एक बार क्वेश्चन आ भी चुका है। अपर हैंड के बारे में बात करें तो उसमें डमरू है और उसके साउंड में क्या कह रहे हैं शिव भगवान, जितने भी क्रिएचर हैं उसकी रिदम में डूब जाएँ, मो उसके
उसकी जो रिदम है उसमें अपने आप को डुबा दें। दूसरा जो उनका लेफ्ट आर्म है, अपर लेफ्ट आर्म, उसमें अग्नि है जो कि ये बता रही है कि वो पूरे दुनिया को डिस्ट्रॉय कर सकते हैं उस अग्नि से। ठीक है, तो शिवा एज अ डिस्ट्रॉयर और शिवा एज अ प्रोटेक्टर दोनों ही कहलाते हैं। अब आप उनकी nataraja के फीट की बात करें तो एक फीट में अगर आप ये फ़ोटो देखेंगे तो एक डॉफ क्रिएचर है छोटा सा, जिसको वो क्रश कर रहे हैं, इसको माया कहा गया है। ठीक है, तो भगवान अपने पैरों से माया को कुचल रहे हैं और माया को ख़त्म कर रहे हैं। जो भी मोह माया है जीवन में उसको ख़त्म कर रहे हैं, किसके, आपके जीवन से, और ये दर्शाया जा रहा है। उसके बाद nataraja का जो फिट है वो यहाँ पर क्रश, जो डॉफ लाइक फिगर है वो इल्यूजन को डिस्ट्रॉय कर रहा है। अगर आप इसके बाद नेक्स्ट बात करें तो शिवा जो है रीअश्योर कर रहे हैं एज अ प्रोटेक्टर। उनका जो राइट हैंड है, front right hand, front right hand की बात करेंगे तो उसमें अभय मुद्रा दर्शाई जा रही है, अभय मुद्रा जो कि फियरलेसनेस दिखाती है। तो भगवान जो है बता रहे हैं कि आपको फियरलेसनेस होने की आवश्यकता है। और उनका जो रेस्ड फीट है और फ्रंट लेफ्ट आर्म है वो जो है फीट के तरफ उंगली दर्शा रहा है। ये देखेंगे अपन, और ये देखिए, ये बेसिकली क्या बोल रहा है, क्या पॉइंटेड कर रहे हैं, ये कह रहे हैं कि आप लोग मेरी शरण में आ जाओ अगर आपको किसी भी तरीके की मतलब, अ, रक्षा करने की आवश्यकता है आपकी, तो आप मेरी शरण में आ सकते हैं, रिफ्यूज ले सकते हैं। जितने भी डिवोटी हैं उनके लिए ये संदेश है। साथ में अगर चेहरे की बात करें तो nataraja के चेहरे में हमेशा स्माइल दिखाई देगी, तो वो इसलिए है क्योंकि वो डेथ हो या लाइफ हो, पेन हो या सुख हो, हमेशा जो है भोले भगवान हमेशा क्या करते हैं, एक ही सिचुएशन में हमेशा द-, हाँ, मुस्कुराते रहते हैं। और यही दर्शा रहे हैं कि कोई भी सिचुएशन हो, आपको हमेशा उस सिचुएशन को एक ही तरीके से डील करना है, हंस के। समझ में आया क्या? ये आपके लिए लाइफ लेसन्स भी हैं माइथोलॉजिकल, और ये इसका सिग्निफिकेंस हो जाएगा। ये आपके प्री के लिए इंपॉर्टेंट है। That's it. हमारा आज का लास्ट आर्टिकल है what is heat index and why is it important to measure. तो बात करेंगे ये आर्टिकल की, thehindu में आया है और आपके लिए इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, एक्सप्लेनर में दिया हुआ है। ईरान में रिसेंटली 70 डिग्री जो है हीट इंडेक्स आया था, रिकॉर्ड किया गया है, जो कि हाईएस्ट है। अब इस टेम्परेचर में सर्वाइव करना स्पीशीज़ का पॉसिबल है क्या? नहीं है। इवन ह्यूमन को बहुत दिक्कत आएगी, उनकी हेल्थ से रिलेटेड बहुत सारे इश्यूज आएँगे। तो बायोडाइवर्सिटी बहुत खतरे में है इस टेम्परेचर में, क्योंकि टेम्परेचर बहुत बढ़ गया है। ठीक है, तो हीट इंडेक्स की बात करते हैं, अब शुरू करते हैं। हीट इंडेक्स बेसिकली मेजर क्या करता है? अपर एंड टेम्परेचर मेजर करता है। अपर एंड टेम्परेचर का मतलब क्या है? जो आपके बॉडी को फील हो रहा है, उसमें ह्यूमिडिटी को इंक्लूड किया जाता है। जो मरकरी होता है, जो हीट, जो आपका टेम्परेचर होगा उसमें ह्यूमिडिटी के कंपोनेंट को ऐड किया जाएगा, उसमें अपर एंड टेम्परेचर निकल के आएगा। अब आपने जब भी गूगल किया होगा तो आप देख रहे होंगे कि टेम्परेचर 36 डिग्री है, लेकिन आपको कितना फील हो रहा है, 42 डिग्री।
ऐसे ट्वेंटी फोर्टी टू डिग्री के समान है, है ना। बहुत सारे लोग जो है इस पे जोक भी बना रहे हैं कि भाई सीधे सीधे बोल देना कि बयालीस डिग्री है, एक्चुअल में डिग्री छत्तीस ही है, लेकिन आपके शरीर को कितना फील हो रहा है, बयालीस डिग्री के आसपास तापमान फील हो रहा है। उसका कारण क्या है, हाई ह्यूमिडिटी। जो ह्यूमिडिटी है वो बढ़ते जा रही है। अब बात करेंगे ह्यूमिडिटी के बारे में, क्योंकि जब टेम्परेचर बढ़ेगा, है ना, टेम्परेचर बढ़ेगा तो जो वार्म एयर है उसकी मॉइस्चर होल्ड करने की कैपेसिटी भी बढ़ेगी। इस कैपेसिटी को हम रिलेटिव ह्यूमिडिटी कहते हैं। अब रिलेटिव ह्यूमिडिटी बढ़ेगी तो मॉइस्चर ज़्यादा से ज़्यादा हवा में आएगा और वही मॉइस्चर ज़्यादा हवा में होगा तो आपको जो पसीना है वो नहीं आ पाएगा। अगर आपका टेम्परेचर चालीस बयालीस डिग्री है तो आपका शरीर जो है, हमारा जो शरीर है वो छत्तीस सैंतीस डिग्री अंदर टेम्परेचर मेंटेन करता है। हमारा जो टेम्परेचर है बाहर कुछ भी रहे, बॉडी के अंदर हमेशा थर्टी सिक्स थर्टी सेवन डिग्री रहता है, ठीक है। लेकिन छत्तीस सेवेंटी, छत्तीस सैंतीस डिग्री अगर मान लीजिए बाहर का टेम्परेचर बहुत बढ़ जाता है तो हमारा शरीर क्या करता है, स्वेटिंग करता है, और उस स्वेटिंग से, इवेपोरेशन से हमारे शरीर में ठंडक हो जाती है और टेम्परेचर वापस छत्तीस सेवन सैंतीस डिग्री मेंटेन हो जाता है। लेकिन अगर मान लीजिए ह्यूमिडिटी बहुत बढ़ जाए तो क्या होगा, मॉइस्चर आर्द्रता बहुत बढ़ गई है हवा में, तो आपको जो पसीना है वो आएगा नहीं, और जो पसीना आ भी गया तो वो इवेपोरेट नहीं होगा, ठीक है। और इवेपोरेशन नहीं होगा तो आपके जो शरीर में ठंडक है वो नहीं आ पाएगी और आपके शरीर का जो टेम्परेचर है वो राइज़ होना चालू हो जाएगा। इससे आपको हार्ट से रिलेटेड कई सारे इश्यूज़ हो सकते हैं, हीट स्ट्रोक आ सकते हैं, आपकी जान जा सकती है, तबीयत ख़राब हो सकती है। तो जो टेम्परेचर है वो बहुत ज़्यादा फील हो रहा है, जितना टेम्परेचर बढ़ नहीं रहा है, उसका मेन रीज़न क्या है, ह्यूमिडिटी। समझ में आया क्या? तो यही हमारा बस आर्टिकल था, आपके लिए ये चीज़ इंपॉर्टेंट थी। ज्योग्राफी में जब भी आप ह्यूमिडिटी पढ़ोगे उसको थोड़ा डिटेल में पढ़ लेना, इससे ज़्यादा इसमें कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है। Thank you, enjoy your day. और प्लीज़ आप लोग नोट्स बनाया करिए इसके, है ना। कुछ कुछ पॉइंट हैं जो प्रीलिम्स के हैं उसके नोट्स ज़रूर बना लीजिए, तुरंत लिख लीजिए या स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि आप बाद में रिवाइज़ कर सकें, क्योंकि कुछ याद नहीं रहता है, है ना। हम भले ही कितना भी सोचे अरे ये तो आसान है मुझे याद रहेगा, लेकिन नहीं रहता है। तो प्लीज़ नोट्स बनाइए।